यवतमाल जिले के दिग्रस शहर में इन दिनों ट्रैफिक की समस्या आम हो चुकी है। दिग्रस ट्रैफिक पुलिस विभाग के कर्मचारियों की अनदेखी और लापरवाही से शहर की न सिर्फ सड़कों पर बल्कि मार्केट परिसर की गलियों में बेतरतीब खड़े वाहनों से आम लोगों को आवाजाही करने में कई तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। शहर के आर्नी नाका परिसर से कच्ची चौक, छत्रपति शिवाजी महाराज चौक, मानोरा चौक में यातायात की समस्या जी का जंजाल बन चुकी है। खास तौर से पुराने पोस्ट ऑफिस के सामने तो वाहनों की ऐसी गहरी कतारें लगी है कि पैदल चलने वाले राहगीरों का यहाँ से गुजरना यानी जान जोखिम में डालने के बराबर है। यहाँ की कृषि केंद्र दुकानों के सामने अक्सर टू व्हीलर, फोर व्हीलर गाड़ियों की आदि कतारें लगी होती है। शिकायत करने के बाद भी कृषि केंद्रों के मालिकों तथा कृषि बीज विक्रेताओं के सर से जू तक नहीं रेंग रही है। इसी तरह घंटी बाबा परिसर में एपे रिक्शा और सवारी वाहनों की भारी भीड़ लगने से शहर के इस प्रमुख रास्ते पर सड़क दुर्घटनाओं की संभावना को बढ़ावा मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि शहर की पुलिस विभाग को इसकी कोई खबर नहीं है। सब कुछ जानते बूझते शहर का ट्रैफिक विभाग इस ओर अनदेखी कर रहा है, जो कि न सिर्फ अफसोस की बात है बल्कि भविष्य के नजरिए से देखा जाए तो ट्रैफिक विभाग की लापरवाही से भविष्य में शहर की सड़कों पर सड़क दुर्घटनाओं के खतरे की बात को नकारा नहीं जा सकता। शहर ट्रैफिक विभाग की लापरवाही, निष्क्रियता और उदासीनता से शहर की जनता हैरान है। देखना होगा कि आने वाले दिनों में क्या शहर ट्रैफिक विभाग के कार्यरत पुलिस अधिकारी और कर्मचारी इस ओर ध्यान देंगे भी या नहीं। BCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।